जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे और आपकी प्रिपरेशन भी शानदार तरीके से चल रही होगी, प्रैक्टिस आपके शानदार तरीके से चल रही होगी। आपका किस दिन एग्जाम है दोस्तों, आप सभी इस वीडियो को देखने के बाद कमेंट जरूर कीजिएगा, जिससे कि मैं आपके अकॉर्डिंग ही वीडियो प्रिपेयर कर पाऊँ और वीडियो क्रिएट कर पाऊँ, जिससे आपके लिए हेल्पफुल हो। ठीक है, आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं दोस्तों, जितने भी आपके समास हैं, छः आपके समास के भेद आप सभी ने पढ़े हैं, उन सभी से क्वेश्चन करने वाले हैं। थोड़ा सा हम डिस्कस करेंगे डिटेल भी, बट अगर हम देखें तो हम क्वेश्चन पर ज़्यादा फोकस करेंगे क्योंकि प्रैक्टिस आपको ज़्यादा करनी है। ठीक है, चलिए इसी के साथ शुरुआत करते हैं दोस्तों आज के पहले क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पे है दोस्तों कि महावीर जो आपका ये शब्द है, महावीर शब्द में आपके कौन सा समास देखने को मिलता है? आपके महावीर शब्द में कौन सा समास देखने को मिलता है? तो देखिए दोस्तों, आप सभी आंसर करेंगे, क्या आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों। महावीर में अगर हम देखें तो आपको कर्मधारय समास देखने को मिलता है। अब अगर हम बात करें कर्मधारय समास, कर्मधारय समास वहाँ पर होता है जहाँ पे पूर्व पद विशेषण हो, यानी कि कोई विशेषता बताए, और उत्तर पद विशेष्य हो। वहाँ पे अगर हम देखें तो कर्मधारय समास होता है। या आप कह सकते हैं कि पूर्व पद और उत्तर पद में उपमेय और उपमान संबंध होता है। तो ऐसे अगर हम देखें तो कर्मधारय समास कहलाते हैं। जैसे आप सभी एग्जाम्पल देखें, उदाहरण देखें तो आपके नीलकंठ हो गया, नीला है जो कंठ, पीताम्बर हो गया, पीला है जो अंबर, ठीक है, महात्मा हो गया, महान है जो आत्मा, उसी तरह से महावीर हो गया आपके कर्मधारय समास। तो आप सभी ने फर्स्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है वन गमन। वन गमन, इसका अगर हम देखें समास पद का विग्रह क्या हो जाएगा आपके, वन गमन का विग्रह क्या हो जाएगा ये आप सभी को बताना है दोस्तों। याद रखिएगा वन गमन का विग्रह आपसे पूछा गया है और आपका हो जाएगा वन को गमन। ठीक है, वन को जाना यानी कि वन को गमन। इसमें कौन सा समास होगा कमेंट करके बताइएगा। जो चीज़ें मैं आपसे पूछूं उसका आपको कमेंट में आंसर करना है। ठीक है, वन का गमन, तो इसका आपके कमेंट करके बताना है कि कौन सा समास होगा आपके इसमें। जैसे अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अगला क्वेश्चन आप सभी कीजिएगा कि पीत है जो अंबर, इसमें कौन सा समास है आपके। अभी मैंने आपको बताया है पीला है जो अंबर या पीत है जो अंबर, अगर हम देखें इस, इस यह किसका समस्त पद है तो आप सभी को याद रखना है ये पीताम्बर का समस्त पद है। कौन सा समास होगा दोस्तों, आपको याद रखना है कौन सा समास होगा, आपके कर्मधारय समास होगा। कौन सा समास होगा, आपके कर्मधारय समास होगा आपके इसमें। ठीक है, नेक्स्ट है जैसे कि गुरु दक्षिणा। गुरु दक्षिणा शब्द का सही समास विग्रह क्या हो जाएगा? गुरु दक्षिणा शब्द का सही समास विग्रह क्या हो जाएगा? तो आप सभी को याद रखना है गुरु दक्षिणा यानी कि गुरु के लिए दक्षिणा क्या हो जाएगा, गुरु के लिए दक्षिणा। ठीक है, गुरु के लिए दक्षिणा, गुरु दक्षिणा, तो इसमें कौन सा समास होगा? तो आप सभी को याद रखना है तत्पुरुष समास होगा आपके। कौन सा समास? तत्पुरुष समास। तत्पुरुष समास में कौन सा समास होगा तो ये आपको कमेंट करके अगर बताना है तो आप बता सकते हैं, बट मैं आप आपको इन्फॉर्म कर देता हूँ, संप्रदान तत्पुरुष समास।
जहां समास के पूर्व पद में संप्रदान की विभक्ति के लिए का लोप होता है वहां पे आपके संप्रदान तत्पुरुष समास होता है। याद रखिएगा सभी, मैं आपको उदाहरण दे देता हूं ढेर सारे कि जैसे कि रसोई घर है तो रसोई के लिए घर, सत्याग्रह है तो सत्य के लिए आग्रह, और विद्यालय है तो विद्या के लिए आलय। जहाँ पे के लिए का लोप हो वहाँ पे आपके संप्रदान तत्पुरुष आप सभी को देखने को मिलता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि दिनचर्या समस्त पद का विग्रह क्या हो जाएगा। दिनचर्या, इसका समस्त विग्रह क्या हो जाएगा आपके दिनचर्या का। अब दिनचर्या का समस्त पद का विग्रह हो जाएगा, याद रखिएगा आप सभी, क्या हो जाएगा, दिन की चर्या। क्या हो जाएगा दोस्तों, दिन की चर्या। ठीक है, दिनचर्या कौन सा समास होगा कमेंट करके बताइएगा, इसमें आपके कौन से समास हो जाएगा आपके। तो ये थे हमारे फाइव क्वेश्चन। अगले नेक्स्ट क्वेश्चन हम कर लेते हैं। सप्तऋषि में कौन सा समास होगा आपके, सप्तऋषि में कौन सा समास होगा दोस्तों? याद रखिएगा जहां पे भी आपके प्रथम पद संख्यावाचक हो, जहां पे भी आपको प्रथम पद संख्यावाचक मिले, जैसे कि आपको यहाँ पे उदाहरण मिले सप्तर्षि, या आपके बात करें चौराहा, ऐसे आपको मिले समास जो आपके समस्त पद, तो आप सभी को क्या करना है, द्विगु समास आपका आंसर हो जाएगा, द्विगु समास आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न कीजिएगा, शरणागत समस्त पद में कौन सा समास देखने को मिलता है? शरणागत समस्त पद में, चलिए थोड़ा सा मैं कर लेता हूँ जूम, तो जिससे आपको क्वेश्चन सही से दिखे। ठीक है, अब आपको सही तरीके से मजा आएगा करने में। चलिए, शरणागत समस्त पद में कौन सा समास होगा दोस्तों? याद रखिएगा शरणागत यानी शरण में आगत, एक तरह से अगर हम बात करें तत्पुरुष समास, शरणागत में कौन सा समास है दोस्तों? याद रखिएगा शरणागत में आपके देखिए तत्पुरुष समास हो जाएगा आपके, तत्पुरुष समास। ठीक है, अगला प्रश्न कीजिएगा, लंबोदर समस्त पद में कौन सा समास है आपका? लंबोदर समस्त पद में कौन सा समास है? लंबोदर समस्त पद में कौन सा समास है? याद रखिएगा जिस समासिक पद के दोनों पद गौण हो आपके, या ये दोनों पद मिलकर किसी तीसरे पद की अगर हम देखें प्रधानता की ओर अगर हम बात करें संकेत करते हैं, जैसे हम उदाहरण देखें नीलकंठ, नीला है कंठ जिसका शिव को, लंबोदर लंबा है उदर जिसका गणेश, तो जिसमें अगर हम बात करें तीसरे पद की प्रधानता मिलती है वहां पे आप करेंगे बहुव्रीहि समास। बहुत ही शानदार तरीके से प्रश्न करने वाले हैं, लास्ट तक जुड़े रहिएगा सभी और अपने दोस्तों के साथ शेयर करते रहिएगा। चलिए देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, तन मन धन समस्त पद में कौन सा समास है आपके? तन मन धन समस्त पद में कौन सा समास है दोस्तों? आप सभी को याद रखना है तन मन धन में अगर हम देखें समस्त पद में कौन सा समास है तो आपको याद रखना है कि आपका हो जाएगा द्वंद्व समास। कौन सा समास? द्वंद्व समास। जिस समासिक पद में दोनों पद प्रधान हो और या आपके अथवा शब्द का लोप हो, कौन सा आपके और या अथवा शब्द का लोप हो, वहां पे कौन सा समास होता है? द्वंद्व समास होता है। जैसे कि रात दिन, रात और दिन, दीन दुखी, दीन और दुखी, साधु संत, साधु और संत, हवा पानी, हवा और पानी, अन्न जल, अन्न और जल, लाभ हानि, लाभ या हानि। उसी तरह से तन मन और धन, तन और मन और धन, ठीक है, तो आपका क्या हो जाएगा? द्वंद्व समास हो जाएगा। ठीक है, मजा आ रहा है दोस्तों आप सभी को? चलिए कमेंट करके बताइएगा आप सभी। अगला प्रश्न कर लेते हैं कि किस समास का पूर्वपद प्रधान व अवयव होता है? किस समास का दोस्तों पूर्वपद प्रधान व अवयव होता है, ये आप सभी को बताना है। किस समास का पूर्वपद प्रधान व अवयव होता है, तो आप सभी को दोस्तों याद रखना है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है और आपका आंसर हो जाएगा अव्ययी भाव समास। अव्ययी भाव समास अगर हम देखें जिसका पूर्वपद प्रधान व अवयव होता है, जैसे कि आपको उदाहरण में आप, आपको बात करूं, जिस सामासिक पद का पूर्वपद प्रधान व अवयव होता है वह अवयव क्रिया विशेषण का काम करता है, वहां पे अव्ययी भाव समास होता है। जैसे मैं आपको उदाहरण दे दूं, प्रतिदिन, प्रतिदिन में कौन सा समास होगा तो आपको अव्ययीभाव समास होगा। यथाशक्ति में कौन सा समास होगा तो आपके अव्ययीभाव समास होगा। घर घर में यानी कि हर घर में इसका विग्रह हो जाएगा तो आपके अव्ययीभाव समास होगा। ठीक है, प्रत्येक में यानी कि हर एक तो आपका अव्ययीभाव समास होगा। कई सारे आपके पास उदाहरण यहाँ पे देखने को मिलते हैं। चलिए अगला प्रश्न कीजिएगा। थोड़ा सा वीडियो लॉन्ग हो सकता है बट आपको आज के बाद समास पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। चलिए अगला कीजिएगा, यथा समय में कौन सा समास है? यथा समय में कौन सा समास देखने को मिलता है आप सभी को? यथा, बस कुछ नहीं, अभी मैंने आपको बताया है यथा, यथा शब्द आपको मिल गया, अवयव मिल गया, अवयव मिल गया तो आपको क्या हो जाएगा? अव्ययीभाव समास हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों? अव्ययीभाव समास हो जाएगा आपके। अगला प्रश्न कीजिएगा, गिरि को धारण करने वाला, गिरि को धारण करने वाला कौन सा समास होगा आपके? गिरि को धारण करने वाला कौन सा समास होगा दोस्तों? आप सभी याद रखिएगा, गिरि को धारण करने वाला आपके कौन सा समास होगा, आपको याद रखना है बहुव्रीहि समास हो जाएगा। कौन सा समास होगा? बहुव्रीहि समास हो जाएगा। क्या मैंने आपको अभी बताया है, जिसमें आपकी किसी तीसरे पद की प्रधानता होती है वहां पे होता है आपके बहुव्रीहि समास। जैसे चक्रधर, चक्र धारण किया है जिसने विष्णु, ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम देखें बहुव्रीहि समास हो जाएगा। अगला यहाँ पे प्रश्न है कि तत्पुरुष समास के लिए सही समस्त पद कौन सा है आपके? इनमें से तत्पुरुष समास के लिए सही जो आपका समस्त पद कौन सा है इनमें से दिए गए ऑप्शंस में से तत्पुरुष समास के लिए कौन सा है आपके? तत्पुरुष समास की हो जाएगी कला में मर्मज्ञ। एक तरह से आपके देखें तो कला मर्मज्ञ, ये आपका एक तत्पुरुष समास के अंतर्गत आ जाएगा आपके। तन मन धन आपको मैंने बता दिया क्या हो जाएगा, तन मन और धन क्या हो जाएगा आपके, कमेंट कीजिएगा। लंबोदर अगर हम देखें लंबा है उधर जिसका गणेश, तिरंगा, तिरंगा में आपके दिख रहा है, शुरुआत में दिख रहा है संख्यावाचक, तो आपका हो जाएगा द्विगु समास। चलिए अगला प्रश्न कीजिएगा, महानायक समस्त पद में कौन सा समास देखने को मिलता है आपके? महानायक समस्त पद में कौन सा समास देखने को मिलता है? बहुत ही आसान सा है, मैंने आपको अभी सब कुछ बता दिया है। महानायक, महान है जो नायक, यानी कि किसी की विशेषता बता रहा है आपके, तो आप सभी आंसर करेंगे क्या दोस्तों? कर्मधारय समास। क्या करेंगे? कर्मधारय समास आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि नील गगन के लिए उचित समास कौन सा है आपके? नील गगन, नील गगन के लिए उचित समास कौन सा हो जाएगा आपके?
नील गगन के लिए उचित समास कौन सा हो जाएगा दोस्तों? याद रखिएगा नील गगन अगर हम बात करें यहाँ पे तो नीला है जो गगन अगर हम देखें एक तरह से, ठीक है, तो ये तीसरे पद की प्रधानता देखने को मिल रही है और आपका यहाँ पे आसानी से आप सभी आंसर कर पाएंगे कि क्या हो जाएगा बहुव्रीहि समास। क्या हो जाएगा दोस्तों? नील गगन के लिए उचित, सॉरी नील गगन के लिए अगर हम देखें कर्मधारय समास, बहुव्रीहि नहीं कर्मधारय समास। नील गगन के लिए अगर हम देखें कर्मधारय समास हो जाएगा, ठीक है। कभी कभी क्या होता है बोलते टाइम पे थोड़ा सा मिस्टेक हो जाती है तो आप उसे करेक्ट कर लिया करिए। देखिए दोस्तों किसी प्रश्न में अगर कोई गलती होती है ना, मैं आपको कमेंट में बता देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे पूछा गया बोला गया है नील गगन, जैसे आपको उदाहरण मिले नील कमल, नीला है जो कमल, ठीक है, चरण कमल, कमल रूपी चरण, आपको मिले कमल नयन, कमल के समान नयन, कई सारे उदाहरण मिलेंगे आपको। महापुरुष, महान है जो पुरुष, सभी में क्या होगा? कर्मधारय समास। जहां पे पूर्वपद विशेषण उत्तर पद विशेष होता है वो आपके होता है कर्मधारय समास, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिएगा। शानदार प्रश्न आपके सामने है, पत्र व्यवहार में कौन सा समास होगा आपके? पत्र व्यवहार में कौन सा समास आपको देखने को मिलेगा? पत्र व्यवहार, पत्र व्यवहार अगर हम देखें तो आपको हो जाएगा तत्पुरुष समास। कौन सा समास दोस्तों? तत्पुरुष समास हो जाएगा। अब तत्पुरुष में कौन सा समास है एक बार बताइएगा, तत्पुरुष में कौन सा समास है? अगला प्रश्न जैसे कि हम करें कि चक्रधर शब्द में कौन सा समास है आपका? चक्रधर में कौन सा समास है आपका? दोस्तों चक्रधर में याद रखिएगा, चक्रधर में आपका कौन सा समास है दोस्तों? याद रखिएगा बहुव्रीहि समास। चक्र धारण किया है जिसने, अभी मैंने आपको बताया है चक्र धारण किया है जिसने, विष्णु को किसी तीसरे पद की प्रधानता मिल रही है तो आपको याद रखना है बहुव्रीहि समास हो जाएगा चक्रधर, ठीक है। नेक्स्ट कीजिएगा, द्विगु समास के लिए सही शब्द कौन सा है आपके इनमें से? इनमें से द्विगु समास के लिए सही शब्द क्या है? माता और पिता, सात ऋषियों का समूह, स्वर्ग को प्राप्त या नीला है जो कंठ। तो द्विगु समास के लिए अगर हम बात करें इनमें से कौन सा है, आपको मैंने बताया पूर्वपद संख्यावाचक, पूर्वपद संख्यावाचक विशेषण होगा, ठीक है, पूर्वपद संख्यावाचक विशेषण होगा तो आपको याद रखना है द्विगु समास में अगर हम देखें कि आपका इनमें से क्या हो जाएगा राइट आंसर, तो आप सभी को आंसर करना है। यहाँ पे अगर हम देखें कि आपके इनमें से द्विगु समास का जो उदाहरण हो जाएगा आप सभी के सामने, वो हो जाएगा आपके इनमें से सात ऋषियों का समूह, जिसे आप बोलते हैं सप्तऋषि, सात ऋषियों का समूह, यानी कि संख्या मिल रही है आपको और आसानी से आप बी आंसर करेंगे। चलिए अगला कीजिएगा, घर परिवार के लिए उचित समान कौन सा है आपके, उचित, उचित समास कौन सा है आपके घर परिवार के लिए। दोस्तों शेयर कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा आप सभी इस वीडियो को, जिससे कि सभी को इसका बेनिफिट मिल पाए जिनका अभी आने वाले डे में एग्जाम है आपके। कई सारे प्रश्न तो आपको इसी में से मिल जाएंगे जो मैं प्रश्न करा रहा हूँ। देखिए घर परिवार के लिए उचित समास कौन सा है, तो आपको याद रखना है घर और परिवार, ठीक है, द्वंद्व समास हो जाएगा आपके, द्वंद्व समास हो जाएगा आपके इनमें से। घर परिवार के लिए अगर हम देखें कौन सा समास होगा, तो आपको याद रखना है घर परिवार के लिए आपको हो जाएगा द्वंद्व समास, ठीक है।
कई सारे आपको उदाहरण मैंने दिए, रात और दिन, दीन दुखी, दीन और दुखी, साधु संत, साधु और संत, हवा पानी, हवा और पानी, अन्न जल, अन्न और जल, कई सारे उदाहरण। चलिए अगला कीजिएगा, शरणागत में कौन सा समास है? शरणागत, इसमें कौन सा समास है आपका? अभी मैंने आपको बताया भी। शरणागत में कौन सा समास है आपके? दोस्तों शरण में आगत, कौन सा? शरण में आगत, शरणागत तत्पुरुष समास हो जाएगा। और तत्पुरुष समास में अधिकरण, अधिकरण तत्पुरुष हो जाएगा। जिस जहां पे आपके देखें कि मैं या पर का लोप होता है वहां पे कौन सा समास होता है? अधिकरण तत्पुरुष समास होता है आपके। जैसे अगर हम और भी आपको उदाहरण दें, शोक मग्न, शोक में मग्न, कौन सा तत्पुरुष समास? अधिकरण तत्पुरुष समास। और उदाहरण दें आपको, और उदाहरण दें, जैसे कि लोकप्रिय, लोक में प्रिय, क्या हो जाएगा? अधिकरण तत्पुरुष समास। दानवीर, दान में वीर, क्या हो जाएगा? अधिकरण तत्पुरुष समास। बहुत सारे उदाहरण हैं, आप सभी आगे हम अभी करेंगे इसके बारे में डिस्कस। चलिए अगला प्रश्न कर लीजिएगा, कुल श्रेष्ठ समस्त पद में कौन सा समास है आपका? कुल श्रेष्ठ समस्त पद में कौन सा समास है आपके इनमें से? कुल श्रेष्ठ, कुल में श्रेष्ठ, कुल में जो श्रेष्ठ है आपका कुल श्रेष्ठ, कौन सा समास हो जाएगा? तत्पुरुष समास। में पर दिखे क्या हो जाएगा? अधिकरण तत्पुरुष समास। याद रखिएगा, में पर दिखे क्या हो जाएगा? अधिकरण तत्पुरुष समास, कुल श्रेष्ठ। ठीक है, अगला प्रश्न कीजिएगा, आठ सिद्धियों का समूह, आठ सिद्धियों का समूह कौन सा समास हो जाएगा आपके? अष्ट सिद्धि बोल सकते हैं, आठ सिद्धियों का समूह कौन सा समास है? याद रखिएगा दोस्तों, बहुत ही शानदार प्रश्न है। अगर हम देखें और आप सभी आंसर कर पाएंगे, द्विगु समास। कौन सा समास है? द्विगु समास। जहां पे भी प्रथम पद संख्यावाचक दिखे आप सीधे आंसर करेंगे द्विगु समास। ठीक है, अगला प्रश्न कीजिएगा, त्रिलोचन, त्रिलोचन में कौन सा समास है आपके? कुछ आपके देखते हो तो आपको अपवाद भी देखने को मिलते हैं, जैसे आपके सामने है त्रिलोचन। त्रिलोचन में अगर हम देखें कि कौन सा समास है, आप सभी आंसर कीजिएगा। त्रिलोचन में अगर हम देखें तो आपको मिलेगा बहुव्रीहि समास। त्रिलोचन में कौन सा है? बहुव्रीहि समास। ठीक है, जैसे कि मैंने आपको उदाहरण दिए, चक्रधर, बीणा पाणी, बीणा है पाणी में जिसके सरस्वती, किसी तीसरे पद की प्रधानता मिल रही है, तो आपको त्रिलोचन में कौन सा समास हो जाएगा? याद रखिएगा बहुव्रीहि समास हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है दान पत, दान पात्र, इसके लिए कौन सा समास है आपके? दान पात्र, इसके लिए कौन सा समास है आपका? दान पात्र। दोस्तों याद रखिएगा दान पात्र में अगर हम देखें तो तत्पुरुष हो जाएगा आपके। दान पात्र में अगर हम देखें तत्पुरुष हो जाएगा, आप सभी आसानी से आंसर कर सकते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न कीजिएगा, किस समास में पूर्वपद विशेषण व उत्तरपद विशेष होता है? पूर्वपद विशेषण व उत्तर पद विशेष होता है, तो दोस्तों याद रखिएगा कौन सा समास है जिसमें पूर्वपद विशेषण उत्तर पद विशेष होता है, तो आप सभी आसानी से आंसर कर सकते हैं। आप सभी आसानी से आंसर कर सकते हैं कि जिसमें पूर्वपद आपके देखिए विशेषण होने के कारण अगर हम देखें तो पूर्वपद गौण और उत्तर पद विशेष होने के कारण प्रधान होता है, वहां पे होता है तत्पुरुष समास। कौन सा समास? तत्पुरुष समास। क्लियर है इतनी चीजें? चलिए अगला क्वेश्चन कीजिएगा, कुल परंपरा में कौन सा समास है आपकी? कुल परंपरा, कुल परंपरा में कौन सा समास है दोस्तों? आप सभी आंसर कीजिएगा और आसानी से आप आंसर कर सकते हैं। थोड़ा सा मैं स्पीड के साथ चल रहा हूँ, तत्पुरुष समास हो जाएगा। कुल की जो परंपरा है आपके, ठीक है, तत्पुरुष समास हो जाएगा आपके। यहाँ पे अगर हम देखें अब कौन सा तत्पुरुष समास है बताइएगा एक बार, थोड़ा सा इसे डिटेल में बताइएगा कौन सा तत्पुरुष समास है आपकी कुल परंपरा में। हम अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न आपके लिए आसान सा है कि यथाशक्ति समस्त पद में कौन सा समास है आपके? यथाशक्ति समस्त पद में अगर हम देखें कि कौन सा समास है आपके, तो याद रखिएगा दोस्तों यथा अवयव दिख रहा है, यथाशक्ति, ठीक है, अव्ययी भाव समास हो जाएगा आपकी। यथाशक्ति में कौन सा समास है? अव्ययी भाव समास हो जाएगा आपके, शक्ति के अनुसार, ठीक है, शक्ति के अनुसार यथाशक्ति कौन सा समास? अव्ययी भाव समास। आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन कीजिएगा, ततारा और वमीरो समस्त पद में कौन सा समास है आपके? इसमें कौन सा समास आपको मिल जाएगा? बहुत ही आसान सा है, क्या देखने को मिल रहा है? और देखने को मिल रहा है, यहाँ पे या देखने को मिले, ऐसा आपके देखने को मिले तो आप क्या आंसर करेंगे? द्वंद्व समास करेंगे। सीधे क्या करेंगे? द्वंद्व समास करेंगे। अगला प्रश्न है, नीलकमल समस्त पद में कौन सा समास है आपके? नीलकमल समस्त पद में कौन सा समास है? नील कमल शब्द में कौन सा समास है? आप सभी याद रखिएगा दोस्तों, नील कमल के यहाँ पे बात की गई है और नील कमल में अगर हम देखें नीला है जो कमल, क्या हो जाएगा? नीला है जो कमल, कर्मधारय समास, नीला है जो कमल, ठीक है। नेक्स्ट है, कौन सा समास समूह या व्यवहार का बोध कराता है? कौन सा समास समूह या व्यवहार का बोध कराता है? तो आप सभी को याद रखना है कि कौन सा समास समूह या व्यवहार, समूह या समाहार का बोध कराता है, तो आपका द्विगु समास, समूह या समाहार का बोध कराता है वह समास है आपके द्विगु समास दोस्तों, याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न कर लीजिएगा, बहुत ही आसान सा प्रश्न है, हम थोड़ा सा स्पीड बढ़ाते चलते हैं। यथासंभव में कौन सा समास है आपका? यथासंभव, यथासंभव में कौन सा समास देखने को मिलता है? तो आप सभी याद रखिएगा दोस्तों, यथासंभव में अव्ययीभाव समास मिलेगा। कौन सा समास? अव्ययीभाव समास, ठीक है। यथा, प्रति, इस तरह से आपके अवयव आपको देखने को मिले, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सीधे आपको करना है वही क्या, अव्ययीभाव समास, ठीक है। राह खर्च, राह खर्च में कौन सा समास है आपका दोस्तों? राह खर्च में कौन सा समास है आप याद रखिएगा। इसमें अब आपको एक तरह से आपके तत्पुरुष समास के जो भेद हैं उनके बारे में आपके पूछा गया। देखिए राह खर्च अगर हम देखें तो संप्रदान तत्पुरुष हो जाएगा। संप्रदान तत्पुरुष, संप्रदान तत्पुरुष के अभी मैंने आपको क्या बताया है विशेषता, संप्रदान तत्पुरुष कब होता है आपके? संप्रदान तत्पुरुष आपके तब होता है जब अगर हम देखें के लिए का लोप होता है, यानी कि अगर हम बात करें राह के लिए खर्च, क्या हो जाएगा? संप्रदान तत्पुरुष हो जाएगा। कमल नयन में कौन सा समास है दोस्तों? कमल नयन, कमल नयन में कौन सा समास है आप सभी बताएंगे, कौन सा समास है? तो याद रखिएगा कमल नयन कौन सा समास हो जाएगा आपके, तो आप सभी याद रखिएगा कमल नयन में कौन सा समास है, याद रखिएगा कर्मधारय समास हो जाएगा, कर्मधारय समास। अगला कीजिएगा फूल और पत्ते, फूल और पत्ते में कौन सा समास है? फूल और पत्ते, बहुत बहुत बढ़िया, बहुत ही शानदार आंसर किया है आप सभी ने। कौन सा हो जाएगा? द्वंद्व समास। और दिखे अथवा दिखे या दिखे तो आप सीधे करेंगे द्वंद्व समास। किस समास में दोनों पद प्रधान होते हैं? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। किस समास में दोनों पद प्रधान होते हैं आपके? दोनों पद कहाँ पे प्रधान होते हैं सीधे आपको यहाँ पे बता देते हैं। जैसे कि आपको दिया गया है फूल और पत्ते, दोनों पद प्रधान है, फूल भी पत्ते भी, फूल और पत्ते दोनों पद प्रधान हो, सीधे आंसर करेंगे कौन सा समास? द्वंद्व समास। क्या आंसर करेंगे? द्वंद्व समास। ठीक है, चलिए आगे के क्वेश्चन कर लेते हैं। बहुत ही शानदार प्रश्न और बहुत ही अच्छे और ढेर सारे प्रश्न आपके एग्जाम में आपके यहीं से क्वेश्चन बनने वाले हैं। चलिए राजदूत में कौन सा समास है दोस्तों? थोड़ा सा वीडियो लॉन्ग होने वाला है पर आपको चीज़ें कंटेंट आपको देखे तो बेस्ट मिलेगा। चलिए राजदूत में कौन सा समास है आपके दोस्तों? राजदूत में याद रखिएगा तत्पुरुष समास हो जाएगा। कौन सा समास हो जाएगा? तत्पुरुष समास हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न कीजिएगा चौराहा में कौन सा समास है आपका? चौराहा, अभी मैंने आपको बताया जहां पे भी प्रथम पद आपको संख्यावाचक मिले सीधे आंसर क्या कीजिएगा? द्विगु समास कीजिएगा। ठीक है, द्विगु समास कीजिएगा आपके। चलिए नेक्स्ट है विद्याधन। विद्याधन में कौन सा समास है आपके? विद्याधन दोस्तों विद्याधन में कौन सा समास है? याद रखिएगा कर्मधारय समास। कौन सा समास हो जाएगा? कर्मधारय समास हो जाएगा विद्याधन में। ठीक है, अगला प्रश्न कीजिएगा दूध और दही कौन सा समास है आपके? दूध, दूध दही, सॉरी दूध दही, इसमें कौन सा समास हो जाएगा आपके? मैंने तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको समास विग्रह बता दिया एक तरह से, तो आप सभी आसानी से आंसर कर सकते हैं। दूध और दही द्वंद्व समास, कौन सा समास हो जाएगा दोस्तों? द्वंद्व समास हो जाएगा दूध और दही में। अगला प्रश्न कीजिएगा अव्ययीभाव समास के लिए कौन सा समस्त पद सही है आपके इनमें से? जैसे मिले आपको प्रतिदिन, चौपाई, चंद्रमुख, सौदागर, तो आप आंसर करेंगे। जहां पे आपको अवयव मिले प्रति, यथा, इस तरह से आपको अवयव मिले तो आप सीधे आंसर क्या करेंगे? आप सीधे आंसर करेंगे अव्ययीभाव समास। और यहाँ पे आपको मिल रहा है प्रतिदिन, प्रतिदिन मिल रहा है, सीधे आंसर कीजिएगा क्या? प्रतिदिन आपका हो जाएगा अव्ययीभाव समास। ठीक है, नेक्स्ट कीजिएगा क्वेश्चन, सतसई में कौन सा समास है आपका? सतसई, सतसई में कौन सा समास है? शतसई क्या हो जाएगा? सतसई कौन सा समास है? संख्या दिख रही है आपको, द्विगु समास हो जाएगा, सीधे द्विगु समास आपको आंसर करना है। पीताम्बर में कौन सा समास है? पीताम्बर में कौन सा समास है? ठीक है, पीताम्बर क्या हो जाएगा आपके? बहुव्रीहि समास हो जाएगा आपके, अभी मैंने आपको डिटेल में बताया है। हस्तलिखित, इसमें कौन सा समास है आपका? हस्तलिखित, हस्तलिखित में कौन सा समास है आपके इनमें से?
बहुत बढ़िया। इसका आपके बात करें, इसका कौन सा, कौन से तत्पुरुष समास का कौन सा भेद होगा आपके हस्तलिखित, एक बार बताइएगा कमेंट करके कौन सा होगा आपके हस्तलिखित। नेक्स्ट है द्वंद्व समास के लिए सही समस्त पद कौन सा है आपके इनमें से? द्वंद्व समास के लिए सही आपके इनमें से पद कौन सा है आपके दिए गए ऑप्शंस में से? जैसे ये चंद्रमुखी, काम चोर, अब काम और चोर तो होगा नहीं, रसोई घर रसोई के लिए घर तो होगा नहीं, चंद्रमुखी भी नहीं होगा, नर और नारी, नर और नारी, ठीक है, द्वंद्व समास हो जाएगा आपके। अगला प्रश्न कीजिएगा, चंद्र है शिखर पर जिसके शिव शब्द, जो आपका ये शब्द समूह है इसके लिए उचित शब्द कौन सा हो जाएगा? चंद्र है शिखर पर जिसके, कौन सा समास है आपका? चंद्र पर शिखर है जिसके, कौन सा समास है आप सभी याद रखिएगा, आपके हो जाएगा बहुव्रीहि समास। कौन सा समास है आपको दोस्तों याद रखना है? बहुव्रीहि समास हो जाएगा, चंद्र है शिखर पर जिसके। किसकी बात की जा रही है? शिव की बात की जा रही है। तीसरा पद प्रधान होता है, कहाँ पर होता है आपको याद रखना है, बहुव्रीहि समास में होता है भैया, बहुव्रीहि समास आप आंसर करेंगे। चलिए अगला प्रश्न कीजिएगा, तीन राहों का समूह, तीन राहों का समूह क्या आंसर हो जाएगा? तीन राहों का समूह भैया जितने भी संख्यावाचक दिखे सीधे कुछ नहीं, बस आपको करना है द्विगु समास। तीन राहों का समूह तिराहा बोल सकते हैं आप सभी, चार राहों का समूह चौराहा, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। नीलकमल अगर हम देखें कौन सा समास है आपका? नीलकमल, नीलकमल में कौन सा समास है आप सभी बताइएगा, नीलकमल में कौन सा समास है दोस्तों याद रखिएगा कर्मधारय समास। कौन सा समास है आपका? कर्मधारय समास आप सभी ने प्रश्न किया है अभी। अगला कीजिएगा, वाद्य यंत्र में कौन सा समास है आपका? वाद्य यंत्र, वाद्य यंत्र में कौन सा समास है? बहुत बढ़िया, चलिए आसान सा है, क्या हो जाएगा? तत्पुरुष समास हो जाएगा। तत्पुरुष समास अगर हम देखें तो हो जाएगा राइट आंसर। अगला है तत्पुरुष समास के लिए सही समस्त पद कौन सा है? पतझड़, नभचर, सज्जन, चंद्रमुख। तत्पुरुष समास के लिए सही अगर हम बात करें कौन सा है आपके इनमें से, तो तत्पुरुष समास के लिए सही हो जाएगा नभचर। क्या हो जाएगा दोस्तों? नभचर, ठीक है, तत्पुरुष समास। नेक्स्ट है अन्न और जल, इसमें अगर हम देखें कौन सा समास हो जाएगा? अन्न और जल। आसान सा है, जहां पे दिखे और जहां पे दिखे या, जहां से आपको विग्रह पढ़ने पर और अथवा या दिखे तो आप सीधे करेंगे क्या? द्वंद्व समास। अन्न और जल द्वंद्व समास हो जाएगा। चलिए आगे के प्रश्न करते हैं। राम भक्ति समस्त पद में कौन सा समास है आपका? राम भक्ति समस्त पद में कौन सा समास है? पाँच से दस क्वेश्चन और है, उन्हें भी हम कर लेते हैं। देखिए राम भक्ति समस्त पद में कौन सा समास है दोस्तों? राम के लिए भक्ति अगर हम बात करें एक तरह से राम भक्ति तत्पुरुष समास हो जाएगा आपके, ठीक है। राम की भक्ति, राम के लिए नहीं, राम की भक्ति, ठीक है, तत्पुरुष समास हो जाएगा आपके, राम की भक्ति, ठीक है। पुरुषोत्तम समस्त पद में कौन सा समास है आपके? पुरुषोत्तम, पुरुषोत्तम में अगर हम देखें कौन सा समास है दोस्तों, याद रखिएगा पुरुषोत्तम में कौन सा समास है तो कर्मधारय समास। कौन सा समास है? कर्मधारय समास, ठीक है। अगला है छोटा या बड़ा, कौन सा समास हो जाएगा? छोटा या बड़ा। अभी मैंने आपको क्या बताया दोस्तों, छोटा या बड़ा या, या दिखे और दिखे अथवा दिखे तो भैया सीधे आंसर करना है क्या, द्वंद्व समास करना है, कुछ और नहीं देखना है, सीधे करना है द्वंद्व समास, ठीक है। किस समास में पहला पद प्रधान होता है? किस समास में पहला पद प्रधान होता है? पहला पद प्रधान होता है, अवयव होता है, तो आप सभी आंसर कीजिएगा। पहला पद कहाँ पर प्रधान होता है? तो आपके देखिए अव्ययी भाव में। कहाँ पर? अव्ययी भाव में पहला पद प्रधान होता है। जिस समास में दोनों पद प्रधान होते हैं, अब वहां पे क्या करेंगे आप सभी, जहां पे दोनों पद प्रधान होते हैं, अभी मैंने आपको प्रश्न कराया है दोनों पद कहाँ पे प्रधान होते हैं, तो आपको द्वंद्व समास याद रखना है। द्वंद्व समास आपको याद रखना है, दोनों पद प्रधान होते हैं यहाँ पे। और पहला पद कहाँ पे प्रधान होता है? तो अव्ययी भाव में प्रधान होता है, ठीक है। लास्ट फाइव क्वेश्चन और हैं आप सभी के पास, हम उन्हें भी कर लेते हैं। और आप सभी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों शेयर कीजिएगा और बताइएगा कमेंट करके कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, ठीक है। चलिए कीजिएगा इस क्वेश्चन को। शताब्दी समस्त पद में कौन सा समास है? शताब्दी, शताब्दी भैया शताब्दी जहाँ पे संख्या देखने को मिले ऐसा बोध हो, आप सभी सीधे आंसर कीजिएगा द्विगु समास। क्या हो जाएगा? द्विगु समास हो जाएगा। गांव गांव में कौन सा समास है आपके? गांव गांव कौन सा समास हो जाएगा आपके? गांव गांव में, ठीक है। सीधे आंसर कीजिएगा आप सभी, आंसर क्या हो जाएगा इसका? गांव गांव में अगर हम देखें कौन सा समास है आपको, तो गांव गांव में अगर हम बात करें कौन सा समास है तो आपका हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, ठीक है। अव्ययीभाव समास अगर हम देखें आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट कीजिएगा, जहां पे एक ही, मैंने आपको बताया जहां पे एक ही पद दिखे दो बार और योजक चिन्ह दिख रहा है आप सभी को, वहां पे अव्ययीभाव समास होता है। अव्ययीभाव समास होता है आपके वहां पे। जैसे घर घर हो गया, बताया था मैंने आपको, घर घर हो गया, गांव गांव हो गया, सीधे अव्ययीभाव समास कीजिएगा, कभी गलत नहीं होगा आपका, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, किस समास में पहला पद संख्यावाची होता है? कहाँ पे पहला पद संख्यावाची होता है? आप सीधे आंसर कीजिएगा, द्विगु समास में होता है भैया, कोई कोई कंफ्यूजन नहीं, सीधे द्विगु समास, पहला पद संख्यावाची द्विगु समास। समास के कितने भेद होते हैं? समास के कितने भेद होते हैं सभी तो बता दिया आप सभी को, कितने भेद होते हैं? छह भेद होते हैं भैया, छह भेद होते हैं। तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, द्विगु समास, द्वंद्व समास, बहुव्रीहि समास, अव्ययीभाव समास, छह समास हो गए आपके, ठीक है। लास्ट प्रश्न कर लीजिएगा, किस समास में दोनों पदों के मध्य उपमेय और उपमान का संबंध होता है? उपमेय और उपमान का संबंध कहाँ पर होता है आपके दोस्तों? उपमेय और उपमान कहाँ पर होता है? तो कर्मधारय समास में होता है। कहाँ पर होता है दोस्तों? कर्मधारय समास में होता है आपके। तो ये थे दोस्तों हमारे मैक्सिमम क्वेश्चन। अगर हम देखें फिफ्टी टू सिक्सटी क्वेश्चन हमने यहाँ पे किए हैं और आपको I hope आप सभी का क्लियर हो गया होगा। समास से कोई भी क्वेश्चन बनेगा तो आप आसानी से आंसर कर पाएंगे।
कैसे लगी आपको ये वीडियो? और आप सभी दोस्तों शेयर कीजिएगा इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों के साथ। एंड चैनल पे अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आने वाले वीडियो को आपको नोटिफिकेशन भी मिलता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह से शानदार वीडियो के साथ। दोस्तों आप सभी बहुत ही ज़्यादा प्यार दिखा रहे हैं इस टाइम पे, तो ज़्यादा से ज़्यादा आप सभी ये प्यार बनाए रखें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, सपोर्ट कीजिए। आप सभी चैनल से जुड़ जाइए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, जिससे नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। इसी तरह से हम आगे आने वाले एग्जाम की भी वीडियो आप सभी को प्रोवाइड करते रहेंगे। अभी Patwari का एग्जाम जैसे ही होता है तो फिर हम आगे एग्जाम आने वाले जो एग्जाम है, जैसे कि आपके फॉरेस्ट का एग्जाम होगा, फिर आपके नेक्स्ट, और उसके बाद अगर हम देखें तो एमपी पुलिस, एमपीएसआई, कई सारे एग्जाम आएंगे आपके। ठीक है, चलिए तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.